श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि सोमवार के दिन पूजा के समय आप क्या-क्या खास उपाय कर सकते हैं। अगर आप चंद्र दोष से निजात पाना चाहते हैं, मुक्ति पाना चाहते हैं, तो सोमवार के दिन स्नान करने के बाद श्वेत वस्त्र धारण कर भगवान शिव का जल अभिषेक करें। आप गंगा जल, कच्चे दूध या फिर सामान्य जल में सफ़ेद रंग का फूल मिलाकर भगवान शिव का जल अभिषेक कर सकते हैं। इस उपाय को करने से कुंडली में चंद्रमा आपका मजबूत होता है। कुंडली में चंद्रमा मजबूत होने से शुभ कार्यों में आपको सफलता मिलती है। अगर हमारी माने तो कुंडली में शुक्र मजबूत रहने से जातक को जीवन में सभी प्रकार के भौतिक सुखों की भी प्राप्ति होती है। वहीं कमजोर होने पर धन संबंधित परेशानियां होती है। इसलिए सोमवार के दिन पूजा के समय भगवान शिव को अखंडित चावल से निर्मित खीर का भोग लगाएं। इस उपाय को करने से कुंडली में शुक्र ग्रह भी मजबूत होता है। अगर आप वास्तु दोष से परेशान हैं तो सोमवार के दिन स्नान के बाद डमरू खरीद कर घर ले आएं। अब विधिवत डमरू की पूजा करें। पूजा के समापन के बाद घर में डमरू आप बजा सकते हैं। इस उपाय को करने से घर में कोई भी प्रकार का वास्तु दोष होता है तो वह धीरे-धीरे दूर होता जाता है। अगर आप अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं तो सोमवार के दिन स्नान के बाद, ध्यान के बाद घर पर पारद शिवलिंग स्थापित करें। इस समय कच्चे दूध से शिवलिंग का अभिषेक करें। इस उपाय को करने से मन की जो कामनाएं हैं वो पूर्ण होती है और मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। अगर आप कुंडली में अशुभ ग्रहों के प्रभाव के चलते विषम परिस्थिति से गुजर रहे हैं, खराब परिस्थितियों से गुजर रहे हैं, तकलीफों से गुजर रहे हैं, तो सोमवार के दिन स्नान करने के बाद, ध्यान के बाद विधि विधान से भगवान शिव जी जी की पूजा करें, शिव चालीसा का पाठ करें। इस समय गंगा जल में काले तिल, सुगंध और शहद मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक करें। आप चाहें तो दही से भी भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं। इसके बाद सामान्य जल से अभिषेक करें। दोस्तों, अगर आप ये सब उपाय करते हैं तो मैं आपको लिखकर दे दूं कि आपको अपने जीवन में सौ सौ टका अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। आप ये उपाय ज़रूर से फॉलो करें और फिर हमें कमेंट करके बताएं कि आपके जीवन में कितना प्रभाव पड़ा है। श्री गणेशाय नमः।